Hello my dear friends, आप सभी का हमारे चैनल Current study पर स्वागत है। दोस्तों polytechnic entrance exam के लिए दोस्तों स्टूडेंट के लिए अपडेट एक आ रही है। यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे polytechnic का नया सत्र 21 नवंबर से स्टार्ट होगा। ये तो आपका एक अपडेट है, आपको बताना चाहेंगे अगर आप polytechnic entrance exam 2020 के लिए फॉर्म को फिलअप किए हैं और तैयारी कर रहे हैं और आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो आपके लिए एक अपडेट यहाँ पर दोस्त ये है कि आपको प्रवेश पत्र के साथ साथ यहाँ पर मास्क और सैनिटाइजर लाना अनिवार्य होगा। जब दोस्त आप एग्जाम देने जाएंगे तो यहाँ पर मास्क तो ठीक है, आपको सैनिटाइजर भी ले जाना होगा साथ में, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और यहाँ पर दोस्त ये अपडेट जो है यहाँ पर बताना चाहेंगे उत्तर प्रदेश जो संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद के सचिव हैं एस के वैश्य जी के मुताबिक जो आपकी polytechnic प्रवेश परीक्षा 12 और 15 सितंबर को हो रही है। कुछ स्टूडेंट के कमेंट ये भी आ रहे थे कि सर क्या 12 और 15 सितंबर को ही परीक्षा होगी या फिर डेट को चेंज किया गया है। तो दोस्त अभी तक की डेट में दोस्त 12 और 15 सितंबर को ही डेट रखा गया है आपके एंट्रेंस एग्जाम की डेट को। तो आपके अभी एग्जाम 12 और 15 सितंबर को ही होगा। इसमें दोस्त यही कहा गया है कि आप सभी के जो एग्जाम यहाँ पर आयोजित किए जाएंगे इसमें दोस्त आपको मास्क और सैनिटाइजर लाना अनिवार्य होगा। और साथ में इस बार यहाँ पर तीन लाख नब्बे हज़ार आठ सौ चौरानवे छात्र इसमें सम्मिलित होंगे और इस दौरान कोविड प्रोटोकॉल के जो कोविड प्रोटोकॉल है इसका पूरी तरह से पालन भी किया जाएगा। ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको ऑलरेडी दोस्तों दे चुका हूं कि आप सभी की प्रवेश जो परीक्षा है 12-15 सितंबर को होगी। उसके बाद दोस्त आपका रिजल्ट कब आएगा, फिर काउंसलिंग कब होगी, ये हमने पिछले वीडियो में आपको बताया था। अगर अब भी आपको कोई कंफ्यूजन है तो आप वीडियो अभी देख सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर क्लियर आपको बताना चाहूँगा अभी तक की अपडेट में यही है कि आप सभी का जो नया सत्र है वो आपका नवंबर से स्टार्ट होगा। और साथ में नवंबर में स्टार्ट होने के लिए ये बताया गया कि आपका बारह सितंबर को इंजीनियरिंग के दोस्त यहाँ पर बताया गया इंजीनियरिंग और फार्मेसी की परीक्षा होगी और पंद्रह सितंबर को दो चरणों में ऑनलाइन परीक्षा आयोजित की जाएगी और इसके 10 दिन बाद आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पता है तो वीडियो को आप छोड़ सकते हैं, लेकिन मैं आपको आगे बता दे रहा हूं कि अगर आपको अपडेट नहीं पता तो आप सुन लीजिए कि अभी तक अपडेट यही है कि 12 सितंबर को पेपर 12 और 15 को होगा, उसके 10 दिन बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा और रिजल्ट आने के बाद आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया होगी। और इसकी वैश्य जी के मुताबिक यहाँ तो दोस्तों यही बताया गया है कि इस बार जो काउंसलिंग प्रक्रिया है आपकी पाँच चरणों में होगी और लगभग तीस से पैंतीस दिन का इसके लिए समय लगेगा। तो आप समझ सकते हैं जब सितंबर में परीक्षा होगी और तीस से पैंतीस दिन मतलब अक्टूबर पूरा आपका काउंसलिंग प्रोसेस में निकल जाएगा, तो आप समझ भी सकते हैं कि आपका नया सत्र नवंबर में स्टार्ट होगा। तो इसीलिए दोस्तों यहाँ पर कहा गया कि आपका नया सत्र नवंबर में स्टार्ट होगा। इसके लिए एस के वैश्य जी ने यही कहा कि इस बार यहाँ पर काउंसलिंग सभी चरण ऑनलाइन पूरे किए जाएंगे। पहली बार प्रवेश परीक्षा के लिए राजकीय और सहायता प्राप्त जो विश्वविद्यालय हैं उनके लिए दो जो मतलब गवर्नमेंट और एडेड कॉलेज हैं उन्हीं को केंद्र बनाया जाएगा, प्राइवेट कॉलेज को यहाँ पर केंद्र नहीं बनाएगा। और प्रत्येक कक्षा में 24 छात्र ही परीक्षा देंगे और एहतियातन केंद्रों पर सैनिटाइजर और थर्मामीटर भी रखे जाएंगे। ये चीज़ तो यहाँ पर ये कहा जा रहा है, लेकिन ये चीज़ मैं आपसे फिर से कह रहा हूँ कि यहाँ पर वही अपडेट है दोस्त कि आप जब कॉलेज प्रवेश परीक्षा देने जाएंगे तो अपने साथ में मास्क लगा के जाना है और साथ में अपने साथ सैनिटाइजर ले जाना है। अब इनके आपको भरोसे नहीं रहना, अपने आप खुद सेल्फ रहें और सैनिटाइजर, मास्क और साथ में अपनी प्रवेश। खासतौर दोस्त ये भी ध्यान रखिएगा, कुछ स्टूडेंट पेपर देने जाते हैं और प्रवेश पर जो प्रवेश पत्र आपका एडमिट कार्ड होता है उसको भूल जाते हैं। शाम को ये सब कुछ अपना आपको रख लेना है, जब आपको एग्जाम देने जाना है इससे सब चीज़ों को रख लेना है जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। ये चीज़ों को ध्यान रखें और प्रवेश पत्र खासतौर मास्क, सैनिटाइजर, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए। और 12 से 15 सितंबर को आपकी प्रवेश परीक्षाएं यहाँ पर रखी गई। अगर आपकी कोई डेट बदलती है या आगे कोई प्रोसेस होता है मैं तुरंत आपको अपडेट कर दूंगा। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जैसे कोई अपडेट आती है। लेकिन अभी तक के लिए दोस्त यही अपडेट है कि 12-15 को आपका पेपर होना है, 10 दिन बाद उसका आपका रिजल्ट आएगा और 10 दिन के बाद रिजल्ट आने के बाद तुरंत काउंसलिंग प्रक्रिया होगी। 30 से 35 दिन उसमें लगेगा और 30 से 35 दिन अक्टूबर पूरा आपका काउंसलिंग होगा। नवंबर में आपका नया सत्र स्टार्ट होगा। अर्थात जो अभी polytechnic entrance exam 2020 का फॉर्म फिलअप किए हैं उन सभी का नया सत्र जो कॉलेज में आपका एडमिशन होगा वो नवंबर में स्टार्ट होगा और यहाँ पर आपकी 12 से 15 सितंबर में अभी एग्जाम होना प्रस्तावित है। आगे की इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।